नमस्कार, मैं RK Jayswal और आप देख रहे हैं janmat ki pukar। आपका स्वागत करता हूं इस बुलेटिन में। द्वारका पुलिस ने दिल्ली में अवैध शराब के विरुद्ध कार्रवाई का एक बड़ा कदम उठाया है। एक विशेष टीम ने 22 जुलाई 2023 को अवैध शराब के एक अंतर्राज्यीय आपूर्तिकर्ता को गिरफ्तार किया। इस गिरफ्तारी के पीछे उन्हें मिली गुप्त सूचना का खुलासा है। आइए इस मामले में की जानकारी और विस्तार से जानते हैं।
द्वारका पुलिस की एक विशेष टीम ने 22 जुलाई 2023 को अवैध शराब के एक अंतरराज्यीय आपूर्तिकर्ता को गिरफ्तार किया। आरोपी अक्षय को 2000 क्वार्टर अवैध शराब और एक सेंट्रो कार के साथ पकड़ा गया, जिसका इस्तेमाल वह हरियाणा से दिल्ली तक शराब पहुंचाने के लिए करता था। पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि अक्षय अपनी कार में बड़ी मात्रा में अवैध शराब ले जा रहा है। द्वारका एक्सप्रेसवे पर दिचाऊ डिपो के पास जाल बिछाया गया और कार को रोक लिया गया। अक्षय ने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस उसे पकड़ने में कामयाब रही। कार की तलाशी में 40 कार्टून अवैध शराब बरामद हुई। कार से कुल 2000 क्वार्टर शराब बरामद हुई। अक्षय को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया। पुलिस अक्षय के नेटवर्क की जांच कर रही है और उम्मीद है कि निकट भविष्य में और गिरफ्तारियां होंगी। वे जनता से अवैध शराब के खिलाफ लड़ाई में मदद करने की भी अपील कर रहे हैं। यदि आपके पास अवैध शराब की आपूर्ति या बिक्री के बारे में कोई जानकारी है तो कृपया पुलिस से संपर्क करें। डीसीपी हर्षवर्धन ने कहा, अक्षय की गिरफ्तारी द्वारका पुलिस के लिए शराब तस्करों के खिलाफ चल रहे अभियान में एक बड़ी सफलता है। हम अपने शहर को सभी के लिए एक सुरक्षित स्थान बनाने के लिए प्रतिबद्ध हैं और हम अवैध शराब की बिक्री या खपत को बर्दाश्त नहीं करेंगे। डीसीपी ने जनता से अवैध शराब के खिलाफ लड़ाई में पुलिस की मदद करने की भी अपील की। उन्होंने कहा, अगर आपके पास अवैध शराब की आपूर्ति या बिक्री के बारे में कोई जानकारी है तो कृपया पुलिस से संपर्क करें। आपकी मदद से फर्क पड़ सकता है।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।